हेलो एवरीवन, कैसे हैं सब लोग? कैसा चल रहा है पढ़ाई? सबका बढ़िया चल रहा है? Okay, so my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, jrtutorials में। सो, आज मेरा थोड़ा सा तबीयत थोड़ा अच्छा लग रहा है, लाइक मैं अच्छा फील कर रहा हूँ, तो आज जो एनर्जी रहेगा वो ज्यादा अच्छा रहेगा। इसके पहले वाले वीडियो में लाइक मैंने बता दिया था कि थोड़ा सा मेरा जो तबीयत है, मेरा जो हेल्थ है वो उतना अच्छा नहीं है, बट आज बहुत अच्छा है। आज हम लोग एकदम मजेदार टॉपिक पढ़ने वाले हैं, तो सब लोग फटाफट बुक निकाल लो, अपना पेन निकाल लो। आज दो इंपॉर्टेंट डेरिवेशन करेंगे और ये दोनों इंपॉर्टेंट डेरिवेशन तुम्हारे एग्जाम में ये रहेंगे, कंपलसरी याद रखना। इंपॉर्टेंट टॉपिक है optics का, कंसेप्चुअल टॉपिक है और एकदम इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो सबसे पहले टॉपिक की हम लोग बात करेंगे reflection at single spherical surface. तो मान लो हम लोग ने कोई सिंगल स्फेरिकल सरफेस, मतलब मान लो कि यहाँ पे कोई कांच वाला ऐसा ऐसा मान लो ये ये मेरा स्फेरिकल सरफेस है और मैंने ये सरफेस कंसीडर कर लिया, ये वाला पार्ट, और यहां पे रिफ्रैक्शन हो रहा है। मतलब यहां पे मान लो मेरा एक एयर मीडियम है और यहां पे कोई तो सरफेस है, ओके, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एन गिवन है, और यहां पे ऐसा रिफ्रैक्शन हो रहा है, यहां पे ऐसा रिफ्रैक्शन हो रहा है, बेंडिंग ऑफ लाइट हो रहा है। तो इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट रिलेशन हमको देखने मिलता है। क्या रिलेशन देखने मिलता है वो यहाँ पे हम लोग आज देखने वाले हैं। सो, यहाँ पे देखो, थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। So this is nothing but मेरा जो स्फेरिकल सरफेस है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हम लोग ने एन टू ले लिया है, और बाहर मेरे पास एक मीडियम है जिसका हम लोग ने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एन वन ले लिया है। यहां पे हम लोग ने एक पॉइंट ऑब्जेक्ट कंसीडर कर लिया है, लेट्स से ओ। अब ये पॉइंट ऑब्जेक्ट से अगर मेरे को इमेज चाहिए तो दो, मिनिमम दो रेज तो चाहिए। तो एक रेज यहां से ट्रैवल कराया मैंने, अब यहां से जो रे ट्रैवल होगा ऑब्वियसली वो क्या होगा, रिफ्रैक्ट होगा कि नहीं? तो रिफ्रैक्ट होगा, यहां से गया ये रिफ्रैक्ट हुआ, यस और नो, ओके। और ये जो सीधा रे है ये पास होगा मेरे पोल से और ये थोड़ा भी रिफ्रैक्शन नहीं करेगा, और ये ये दोनों जाके यहां पे इंटरसेक्ट करेंगे और यहां पे मेरे को इमेज मिल जाएगा लेट्स से आई। यहां पे मेरे को क्या मिल जाएगा, इमेज मिल जाएगा लेट्स से आई। अब क्या करूंगा, यहां पे एक नॉर्मल ड्रॉ करूंगा, लेट्स से नॉर्मल ड्रॉ किया, और नॉर्मल हमेशा पास होता है कहां से भाई, सेंटर ऑफ कर्वेचर से, यस और नो, ओके। सो ये एंगल क्या बन जाएगा, एंगल ऑफ इंसिडेंट बन जाएगा। ये एंगल क्या बन जाएगा, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन बन जाएगा। ये दो एंगल तो बनेगा। इसके अलावा भी हम लोग तीन एंगल कंसीडर करेंगे। कौन से तीन एंगल कंसीडर करेंगे, अल्फा, बीटा और गैमा। मतलब ये जो एंगल बनेगा ये बनेगा अल्फा एंगल, ये हम लोग ने कंसीडर किया है। तुम लोग ए बी सी डी जो नाम चाहिए वो दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट हम लोग कंसीडर करेंगे अल्फा बीटा। तो ये अल्फा बन गया, ये बीटा बन गया, ये गामा बन गया, ओके। चलो सो कहानी स्टार्ट करते हैं। कहानी स्टार्ट होगी स्नेल्स लॉ से। What is Snell's law? तो बाय स्नेल्स लॉ क्या कहानी बनेगी देखो जरा। तो स्नेल्स लॉ क्या बोलता है, sine i by sine r बराबर हो जाएगा N two by N one, मतलब refractive index of second medium to the first medium. यहां से एन टू, यहां से एन वन, यहां पे लेके आओ, क्या मिलेगा देखो जरा, N one sine i is equals to N two sine r, okay. और ये जो भी फिनोमिना हो रहा है ना, ये बहुत पतले, बहुत मतलब ये एंगल बहुत छोटे हैं। ये तो तुमको समझाने के लिए, ये हमको समझाने के लिए बुक में इतने बड़े बड़े प्रिंट होते हैं, बट एक्चुअल में ये बहुत छोटे से ऐसे हैं ये।
ये जो थिकनेस है बहुत छोटे से थिकनेस है, मतलब यहाँ पे जो भी एंगल हम लोग पढ़ने वाले हैं वो सारे के सारे एंगल बहुत छोटे पढ़ने वाले, वेरी स्मॉल एंगल पढ़ने वाले हैं। और जब एंगल बहुत छोटा होता है तो क्या होता है, बचाओ जरा, बताओ जरा, एंगल अगर छोटा होता है तो क्या होता है, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन गायब हो जाता है, यस और नो। तो यहाँ से ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन गायब हो जाएगा, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन गायब हो जाएगा, क्या ही मिलेगा, since the angle is very small, since the since the angle is very small, भाई एंगल बहुत छोटा है, कितना छोटा है, अरे बहुत छोटा है, कितना जगह है, बहुत जगह है, नहीं बहुत छोटा है, एंगल बहुत छोटा है। चलो आ जाओ यहाँ पे, तुम लोग बोलोगे सर वो तो आप मीम लेके आ गए वहाँ का बहुत जगह वाले का, नहीं नहीं, नहीं है जगह बहुत है बट एंगल छोटा है यहाँ पे, ओके, जगह बहुत है एंगल छोटा है। तो since angle is very small, भाई एंगल बहुत छोटा है, तो एंगल छोटा है तो क्या मिलेगा, sine i become I, sine r become r. तो यहाँ पे क्या मिल जाएगा, N one into I is equals to N two into R. यहाँ पे कहानी थोड़ी देर के लिए पॉज कर दो भाई, यहाँ तक कंसेप्ट क्लियर हो गया, यहाँ पे कहानी, कहानी को पॉज करो। अब वापस समझने की कोशिश करते हैं। अब ट्रायंगल कंसीडर करो जरा, ये ट्रायंगल देखो ध्यान से, ये सारे ट्रायंगल देखो, देखो ओ ए पी, ये ट्रायंगल जैसे अब बोलोगे सर ये, ये ट्रायंगल तो नहीं, ये कर्व दिख रहा है। अगेन मैंने बताया कि ये बहुत छोटा है। अब अगर यहाँ पे बहुत छोटा कर्व है तो ये जो पोर्शन है ये एक्चुअल में स्ट्रेट लाइन दिखेगा, ये जो पोर्शन है ये एक्चुअल में स्ट्रेट लाइन दिखेगा। ये तो मैंने बहुत बड़ा बनाया इसलिए वो कर्व दिख रहा है, बट हम लोग बहुत छोटा कंसीडर करने वाले हैं। जब बहुत छोटा कंसीडर करेंगे तो ये जो कर्व है ये स्ट्रेट ही बन जाने वाला है, यस और नो। तो कहानी क्या बनेगी देखो जरा, अगर यहाँ से मैं कंसीडर करूँ टैन अल्फा तो टैन अल्फा क्या ही मिलेगा, सो इन ट्रायंगल, इन ट्रायंगल कौन से ट्रायंगल में, O A P, tan alpha क्या मिलेगा, टैन अल्फा, टैन अल्फा देखो टैन क्या होता है, टैन होता है अपोजिट, अपोजिट बोले तो AP by adjacent, by adjacent क्या है तुम्हारा यू, यस और नो, तो एडजेसेंट क्या हो जाएगा तुम्हारा यू, और you actual में देखो किस तरफ है, देखो रे ऐसे जा रहे हैं, हम लोग मेजर ऐसे कर रहे हैं, अपोजिट डायरेक्शन है, यस और नो, तो इस तरफ है, माइनस यू आएगा कि नहीं आएगा, यहाँ पे आ गया माइनस you, okay, lens के इस तरफ है, हम लोग ने साइन कन्वेंशन पढ़ा है। अब since angle is very small, भाई एंगल बहुत छोटा है, एंगल बहुत छोटा है तो यहाँ पे क्या मिलेगा, टैन अल्फा गायब हो जाएगा, खाली क्या मिलेगा alpha, alpha is equals to AP by minus U. इसी तरह जरा बीटा कैलकुलेट करने की कोशिश करो, देखो बीटा कैलकुलेट करेंगे, बीटा क्या मिलेगा, अपोजिट नथिंग बट एपी, तो टैन बीटा बराबर हो जाएगा AP by adjacent, adjacent is nothing but R, AP by R, हाँ या ना। Again since angle is very small, भाई एंगल बहुत छोटा है, जब एंगल बहुत छोटा है तो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन गायब हो जाते हैं, तो एंगल बहुत छोटा है तो गायब हो जाएगा, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन क्या मिलेगा, beta is equals to AP by R, yes और नो। अब ये वाले ट्रायंगल में गामा देखो, गामा क्या है, अगर ये वाले ट्रायंगल में गामा देखोगे तो भाई अपोजिट, अपोजिट बोले तो AP divide by adjacent, adjacent पूरा क्या है ये वी, यहां से लेके पोल से लेके इमेज तक का जो डिस्टेंस है उसको हम लोग इमेज डिस्टेंस ही बोलते हैं ना, यस और नो। भाई यहां से पोल से लेके पूरा यहां तक का जो डिस्टेंस होता है that is nothing but image distance. तो वो क्या ही बनेगा अगर उस ट्रायंगल में हम लोग देखें तो गामा क्या ही बनेगा, टैन गामा बराबर हो जाएगा अपोजिट, अपोजिट क्या दिख रहा है इसके एपी, तो यहां पे आ जाएगा एपी डिवाइड बाय क्या मिलेगा देखो जरा वी, वी मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो यहां पे आ जाएगा v। Again angle is very small, angle is very small, तो ये गायब हो जाएगा, क्या मिलेगा gamma is equals to AP by V. और आर और वी क्या रहेंगे पॉजिटिव, क्योंकि वो लेंस के उस तरफ है। बात समझ में आ रही है एवरीवन? पक्का कहानी समझ में आ गया? समझ में आई ये चीज? देखो इसके बाद की कहानी इंपॉर्टेंट है। चलो इसको थोड़ी देर के लिए साइड में रख देते हैं, अलग कर ले लेते हैं, लेट्स से। चलो तो अब सम, कहानी समझने की कोशिश करो, देखो मजेदार कहानी बनने वाली है। अब याद करो टेंथ, टेंथ याद करो, और टेंथ में हम लोग ने पढ़ा था, अ, एक्सटीरियर सम प्रॉपर्टी, याद है? कुछ ऐसा ट्रायंगल बनता था और किसी एक साइड को एक्सटेंड करते थे तो ये साइड का जो एंगल रहेगा वो उसके एडजेसेंट साइड के छोड़ के ये वाले दोनों साइड का एडिशन रहेगा, हाँ या ना? मतलब I can say that x बराबर होगा x1 plus x2, C yes और नो? याद आ रहा है प्रॉपर्टी? इसको कुछ नाम था मेरे ख्याल से एक्सटीरियर सम प्रॉपर्टी बोलते थे या फिर एक्सटीरियर सम एंगल बोलते थे, मेरे को एग्जैक्ट याद नहीं है, बट ये था। अब यहां पे हम लोग वही कंसेप्ट यूज करने वाले हैं, जरा देखो जरा ध्यान से समझने की कोशिश करो। मान लो, मान लो ट्रायंगल देखो ध्यान से, ट्रायंगल समझने की कोशिश करो। ये वाला triangle, triangle in triangle O A O A B और O A C, O A C, क्या मैं बोल सकता हूं I is equals to alpha plus beta? देखो आई बाहर का एक्सटीरियर एंगल है और अल्फा और बीटा उसके अपोजिट है, तो अल्फा प्लस बीटा, हाँ या ना? सेम इन ट्रायंगल, ये वाले ट्रायंगल में देखने की कोशिश करो जरा, in triangle, in triangle A C I, A C I में देखो जरा, क्या मैं बोल सकता हूं beta is equals to R plus I? देखो बीटा एक्सटीरियर एंगल हो गया, आर प्लस आई हो जाएगा, सॉरी आर प्लस गामा है ये, गामा, गामा, यहां पे ध्यान देना खाली वो गामा है तो आर और गामा को सेम मत लिख देना, ओके। तो क्या मिलेगा beta is equals to R plus gamma, gamma लिखा मैंने उसको, ओके। चलो तो यहां से देखो आर क्या मिलेगा, यहां से तुमको आर मिल जाएगा that is beta gamma वहां जाएगा माइनस गामा, बराबर I R मिल गया। यहां पे तुमको एक रिलेशन मिला हुआ है, नाम दे दो इसको, लेट्स से इस इक्वेशन को हम लोग नाम दे देंगे इक्वेशन वन, है ना। यहां पे आई और आर पुट कर दो, देखो क्या मिलेगा। देयरफॉर अगर मैं पुट करूंगा तो यहां पे N one, N one into I, I क्या है देखो जरा, that is alpha plus beta, है ना, इज इक्वल्स टू देखो N two.
आर क्या है जरा देखो, बीटा माइनस गामा, हाँ है ना, beta minus gamma, yes और no. But what is alpha beta gamma? देखो यहाँ पे मिला हुआ है, that is AP by U, AP by R, AP by V. Already हमारे पास यहाँ पे अल्फा बीटा गामा हमारे पास ऑलरेडी है। ये अल्फा बीटा गामा उठाओ यहाँ से, यहाँ पे चिपका दो, देखो क्या मिलेगा। सिंपल, सिर्फ सब्स्टिट्यूशन करना है, कुछ नहीं करना, मात्र सिर्फ सब्स्टिट्यूशन करना है। यहां से उठाना है, अल्फा के जगह अल्फा चिपकाना है, बीटा के जगह बीटा चिपकाना है, गामा के जगह गामा चिपकाना है। तो क्या मिलेगा देयरफॉर देखो जरा, N1 in bracket alpha देखो क्या है, अल्फा है AP by AP by minus U. What is beta? Beta देखो एपी बाय आर, तो plus AP by R is equals to N2। Beta देखो क्या है, AP by R minus gamma देखो क्या है, माइनस गामा एपी बाय क्या है, that is we. सब में से एपी बाहर आ जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, हाँ या ना, यहां से एपी बाहर, यहां से एपी बाहर, यहां से एपी बाहर, सब में से एपी बाहर आ जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, यस और नो। N1 को चाहे तो अंदर मल्टीप्लाई करो, तो देखो N1 को अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो क्या मिलेगा देखो जरा, therefore N1 by minus U plus N1 by R is equals to N2 by R minus N2 by V, हाँ या ना। ओके, अब ध्यान से ये माइनस वाला पार्ट जो है वो यहां पे लेके आ जाओ, प्लस हो जाएगा, यस और नो। और ये जो आर वाला पार्ट है यहां पे लेके आ जाओ, माइनस हो जाएगा, यस और नो। कहानी क्या मिलेगी देखो जरा, इसके बाद की कहानी, इसके बाद की कहानी। ओके, सो क्या करो, ये एन वाला पार्ट उधर लेके जाओ तो क्या मिलेगा देखो जरा, N2 by V minus, ये माइनस है ना भाई, N1 by U है तो N1 by U, ये माइनस को मैंने ऊपर लेके आ गया और इसको वहां भेज दो तो equals to N2 by R minus N1 by R. R तो दोनों को कॉमन है, दोनों को कॉमन आर है तो सिंगल आर डाल दो, दोनों को कॉमन है तो सिंगल आर डाल दो, यस और नो, बीच में माइनस दे दो। समझा ये चीज? This is nothing but a relation. ये एक बेहतरीन रिलेशन है जहां पे तुम्हारा object distance, image distance, radius of curvature और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चारों चीज रिलेट होता है and one of the important relation है। और यही रिलेशन इस्तेमाल करके हम लोग लेंस मेकर फॉर्मूला निकालेंगे। अब what is lens maker formula? जो भी तुम्हारे लेंस डेवलप्ड होते हैं ना, हम लोग जो भी चश्मा पहनते हैं, जो भी हम लोग लेंस लगाते हैं, वो जो भी लेंस बनते हैं वो उस फॉर्मूला के बेसिस पे बनते हैं। That is called, that is why it is called as lens maker formula. और one of the important topic है, one of the important derivation है जो तुमको समझना है, क्योंकि एग्जाम में आने के चांसेस बहुत ज्यादा है उसके। क्लियर बात समझ में आ गया एवरीवन? पक्का समझ में आ गया ये चीज? फटाक से मैं साइड हट रहा हूं, स्क्रीनशॉट ले लो फटाक से, बाद में तुम लोग बोलते हो सर नोट्स नहीं मिलता। चलो बहुत बढ़िया, ओके। सो ये चीज को ध्यान से समझो, एक बार प्रैक्टिस करो, दो बार प्रैक्टिस करो, तीन बार प्रैक्टिस करो, जितना खुद से प्रैक्टिस करोगे उतना तुमको काम आएगा ये चीज। ओके चलो नेक्स्ट।
नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे लेंस मेकर फॉर्मूला की। Again one of the important derivation, again one of the important derivation है, ध्यान देना इस चीज पे। Okay, so lens maker formula में हम लोग एक लेंस कंसीडर करेंगे। सो एक हम लोग ने कॉन्वेक्स लेंस यूज किया हुआ है, this is nothing but a convex lens. Okay, मान लो यहाँ पे हम लोग ने एक पॉइंट ऑब्जेक्ट, देखो हर बार हम लोग पॉइंट ऑब्जेक्ट यूज करते हैं क्योंकि पॉइंट ऑब्जेक्ट के लिए हाइट हम लोग एलिमिनेट हो जाता है तो वहां पे ज्यादा कंफ्यूजन नहीं होता। तो यहाँ पे हम लोग ने एक पॉइंट ऑब्जेक्ट यूज किया है, लेट्स से ओ पे, यहां से एक रे जाएगा। अब यहां पे देखो फिनोमिना दो होगा, यहां पे दो रिफ्रैक्शन होगा, दो रिफ्रैक्शन मतलब पहला रिफ्रैक्शन तुमको क्या मिलेगा, पहला रिफ्रैक्शन किसकी वजह से मिलेगा, सरफेस AX की वजह से मिलेगा। दूसरा रिफ्रैक्शन तुमको किसकी वजह से मिलेगा, सरफेस BY की वजह से मिलेगा। देखो BY की वजह से। तो यहां पे तुमको दो इमेज मिलेंगे। पहले जो इमेज मिलेगा वो मिलेगा I dash, and that image will act as a virtual object for final image I. तो यहां पे यही ध्यान देना है, यहां पे ध्यान क्या देना है, यहां पे दो रिफ्रैक्शन होगा, दो सरफेस के थ्रू रिफ्रैक्शन होगा, उस चीज का यहां पे ध्यान देना है। Okay, so let us start, let us start. मान लो कि ये तुम्हारा ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है, इसको हम लोग नाम दे देते हैं, इसको नाम दे दो यू, पोल से इसको नाम दे दो यू, तो तुम्हारा ये यू हो गया बराबर, ये तुम्हारा हो जाएगा वी और ये तुम्हारा हो जाएगा वी डैश, बिकॉज ये फाइनल नहीं है ना, ये फाइनल नहीं है तो इसको डैश ले लेते हैं। क्लियर बात समझ में आ गया एवरीवन, पक्का? तो सबसे पहले देखते हैं refraction through surface AX। Okay, refraction through surface AX, AX के थ्रू रिफ्रैक्शन देखने की कोशिश करते हैं। यहां पे देखो, यहां पे आ जाओ, यहां पे आ जाओ फटाफट। ओके, सो यहां पे देखो, जब कभी भी AX से रिफ्रैक्शन होगा तो पहला रिफ्रैक्शन होगा I dash के लिए, मतलब यहां पे u मेरा क्या बनेगा, u बनेगा मेरा ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, v डैश क्या बनेगा, v डैश बनेगा इमेज डिस्टेंस। ओके, सो यहां पे देखो u क्या रहेगा मेरा, u तो u रहने वाला है, बट जो मेरा v है ना वो v डैश बनने वाला है। ध्यान से देखो, v जो मेरा है वो v डैश बनने वाला है। ओके, अब रे कहां से कहां ट्रैवल हो रही है, इस मीडियम, एयर मीडियम से लेंस की मीडियम में। तो भाई एयर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना होता है, वन होता है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हम लोग ने लेंस का कितना कंसीडर किया है, दैट इज एन, मतलब यहां पे मेरा एन वन कितना हो जाएगा, वन, और एन टू कितना हो जाएगा, मेरा जो सेकंड मीडियम है वो सेकंड मीडियम क्या हो जाएगा, एन। ओके, रेडियस आर देख लो जरा, आर को ध्यान से समझने की कोशिश करो, आर क्या है, देखो पहला सरफेस ऐसा, पहला सरफेस बोले तो ये वाला सरफेस, ये वाले सरफेस का रेडियस इस तरफ बनेगा, हाँ या ना, देखो ऐसा सरफेस है ना, ऐसे सरफेस का रेडियस इस तरफ बनेगा, और ये वाला सरफेस है इसका रेडियस इस तरफ बनेगा, तो इस चीज पे ध्यान देना। तो पहला सरफेस है ना, तो इसके लिए हम लोग आर वन कंसिडर करेंगे। तो पहले सरफेस के लिए क्या हो जाएगा, आर वन हो जाएगा। देखो जरा, तो ध्यान से देखो, R become R. अब consider this formula, consider this formula n2 by v minus n1 by u is equals to n2 minus n1 by r। ये फॉर्मूला कंसीडर करो और वो फॉर्मूला में ही तुम लोग लेंस मेकर फॉर्मूला मिलेगा। क्या है देखो फॉर्मूला ध्यान से देख लो, तो n2 by v, n2 by v minus n1 by v is equals to n2 minus n1 by r। हाँ है ना, ये सारे वैल्यू इसमें सब्स्टिट्यूट कर दो, देखो क्या मिलेगा। सारे के सारे वैल्यू अगर पुट कर दोगे, देखो n2 क्या है तुम्हारा, n2 है n बाय v क्या है तुम्हारा v dash minus n1 क्या है देखो जरा तुम्हारा 1, हाँ है ना, और ये u है, u, ये u है, हाँ। तो यहां पे n1 क्या है तुम्हारा 1, u क्या है तुम्हारा u as it is equals to, यहां पे देखो n2 again क्या है n माइनस n1 क्या है 1 एंड r क्या है, r है r1, बराबर। इसको नाम दे दो इक्वेशन नंबर 1, क्योंकि हम लोग ने ये पहले सरफेस का रिफ्रैक्शन देखा। अब सेकंड सरफेस का रिफ्रैक्शन समझने की कोशिश करो भाई। अब सेकंड से रिफ्रैक्शन होगा, जब सेकंड से रिफ्रैक्शन होगा so this I one become as a virtual object. Okay, यहीं पे यही तो ध्यान देना, ये जो I dash है ये तुम्हारा वर्चुअल ऑब्जेक्ट बन जाएगा। Okay, so refraction, refraction through, refraction through surface, कौन सा surface, surface B Y, surface B Y, भाई refraction through surface B Y. जब बी वाई सरफेस बनेगा तो I dash become, यहां पे यही ध्यान देना है, वर्चुअल ऑब्जेक्ट। भाई I dash क्या हो जाएगा, I dash virtual object हो जाएगा। तो अब ये सारा चीज देखो वापस एक बार, अब मेरे लिए ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या हो जाएगा, अब मेरे लिए ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हो जाएगा we dash, क्योंकि अब ये मेरे लिए क्या एक्ट कर रहा है, ये मेरे लिए एक्ट कर रहा है ऑब्जेक्ट, तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या हो जाएगा वी डैश। इमेज डिस्टेंस क्या हो जाएगा, अब मेरे को ये वाला इमेज मिलेगा, परफेक्ट इमेज मिलेगा, उसके लिए डिस्टेंस क्या है, दैट इज वी, तो image distance is nothing but v, तो वो तो वी रहने वाला है, यस नो। अब देखो जरा N1 की बात करो, अब कहां से कहां रे ट्रैवल कर रही है, अब ये वाला मीडियम मेरा फर्स्ट हो जाएगा क्योंकि यहां से रे बाहर की तरफ जा रही है ना, तो मेरा जो N1 medium है दैट बिकम एन, और जो मेरा N2 medium है दैट बिकम 1। भाई N1 से N2 जा रहा है ना, ये N1 और ये N2 हो जाएगा, तो मेरा N2 अब एयर, एयर मेरा बाद वाला हो गया, हाँ है ना। मेरा रेडियस क्या हो जाएगा, रेडियस हो जाएगा मेरा R2, क्योंकि अब सेकंड वाले सरफेस के साथ रिफ्रैक्शन हो रहा है, ये सुनो, तो रेडियस बिकम R2। अब ये सारा वैल्यू वापस उठा के इसी फॉर्मूले में सब्स्टिट्यूट कर दो, यहां पे लिख देना वी नो दैट, ये हम लोग ने ऑलरेडी पता हमको ये चीज है। तो क्या करो, ये सारा का सारा वैल्यू उठा के वापस सेम यही इक्वेशन में पुट करो, देखो क्या मिलेगा। N2 क्या है तुम्हारा, इस वक्त तुम्हारा N2 है 1, तो 1 माइनस नीचे डिवाइड v Minus N one, N one क्या है देखो तुम्हारा एन बाय वी डैश, भाई अब तुम्हारा यू क्या हो जाएगा v dash equals to N two minus N one, तो एन टू बोले तो one minus N, nothing but one minus N, तो one minus N by R two, हाँ या ना, बाय are to. मिल गया दो इक्वेशन, यस और नो? Let's say दो इक्वेशन मेरे को मिल गया, it is equation number 2। अब कुछ नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है, दोनों इक्वेशन को ऐड कर दो, just add equation 1 and equation 2, simple सा काम है। दोनों इक्वेशन को क्या करो, सिर्फ ऐड करो, you will get the answer. दो मिनट में काम हो जाएगा। देखो दो मिनट में कहानी खत्म होने वाली है, दो मिनट में कहानी खत्म होने वाली है। क्या करना है, सिर्फ इसको ऐड करना है। ओके, इसको उठा के थोड़ा सा साइड में चिपका देते हैं, देखो क्या होगा, नहीं तो फालतू का जगह खाएगा ये। तो थोड़ा सा साइड में रख देते हैं फिलहाल के लिए। अब दोनों को ऐड करते हैं, देखो ऐड करेंगे, ध्यान देना यहां पे ऐड करेंगे तो कहानी क्या बनेगी देखो जरा। क्या मैं बोल सकता हूं N V dash N V dash cancel हो जाएगा, भाई माइनस कर रहे हैं ना और ऐड कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं तो एक देखो माइनस है एक प्लस है, तो दोनों कैंसिल होगा। ये सुनो, यहां पे डायरेक्टली माइनस कर दे रहा हूं, बता दे रहा हूं, बट डायरेक्ट माइनस करके दिखाना नहीं है, बस यहां पे ध्यान दो। इन दोनों को जब ऐड करोगे, देखो ऐड करो इन दोनों को, N V dash plus one by U plus one by V minus N, तो ये प्लस साइन है, यहां पे माइनस साइन है और दोनों सेम है, तो ये और ये तो डायरेक्टली कैंसिल हो जाने वाली है। सुनो बात समझ आ रही है नहीं समझ आ रहा है? तो ये दोनों कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा मेरे को, बचेगा माइनस वन बाई यू, ये प्लस रहेगा ना, प्लस वन बाई वी, हाँ या ना, या फिर मैं बोल सकता हूं one by V minus one by U. बात समझा एवरीवन, पक्का? ओके वापस एक बार, ओके देखो इन दोनों को जब ऐड करोगे, L H S L H S के साथ ऐड होता है, आर एच एस आर एच एस के साथ, तो इसको जब ऐड करोगे तो ये प्लस है ये माइनस है, ये दोनों कैंसिल हो गए, ये और ये बचेंगे, तो ये हो गया माइनस वन बाई यू और ये हो गया प्लस वन बाई वी. तो यहां पे मेरे को क्या मिलेगा, वहां पे मेरे को मिलेगा one by V minus one by U, यहां पे ये मिल गया। अब राइट साइड की बात कर लो, देखो राइट साइड क्या मिलेगा, जरा ध्यान दो, इसको इससे ऐड करना है, सिंपली ऐड कर दो, तो ऐड करते टाइम क्या मिलेगा देखो जरा, N one minus R one, है ना, N minus one by R one plus add करना है वन माइनस, यहां पे आ जाएगा one minus N by R two. बात समझ आई? अब ये दोनों ब्रैकेट सेम तो नहीं है भाई, कॉमन लेना है, कॉमन लेना है, सेम तो नहीं है, तो इसको सेम बनाते हैं, इसमें से माइनस बाहर ले लो, माइनस बाहर ले लो, देखो कहानी क्या बनेगी। तो N one, sorry not N one, N by R one minus one. अब इसमें से माइनस कॉमन ले लो, माइनस कॉमन ले लोगे इंटरचेंज हो जाएंगे, तो माइनस बाहर आ गया, क्या मिलेगा मेरे को, मिलेगा N minus one by R two, हाँ या ना। अब देखो दोनों ब्रैकेट सेम होगा, ये सुनो मैंने क्या किया, माइनस बाहर ले लिया और कुछ नहीं। यहां से माइनस बाहर लोगे तो साइन इंटरचेंज हो जाएगा भाई, एन को माइनस था तो एन को प्लस हो जाएगा, वन को प्लस था एन को वन को माइनस हो जाएगा, ये सुनो। तो अब ये दोनों ब्रैकेट देखो सेम हो गए, अब ये दोनों ब्रैकेट सेम हो गए, पूरा ब्रैकेट बाहर ले लो तो क्या मिलेगा, एन माइनस वन बाहर आ गया, अंदर बचेगा one by R one minus one by R two, बराबर, और यहां पे बचेगा one by V minus one by U. Okay, this is nothing but your lens maker formula. अब इसमें ही एक कंडीशन लगाना है, वो कंडीशन लगाते ही तुमको लेंस मेकर फॉर्मूला मिल जाएगा। भाई देखो, अगर ऑब्जेक्ट को, ऑब्जेक्ट को मैं फोकस पे रखता हूं, ऑब्जेक्ट को अगर मैं फोकस पे रखता हूं तो इमेज कहां पे फॉर्म होता है, इंफिनिटी। याद करो स्टार्टिंग का लेक्चर, ऑब्जेक्ट अगर फोकस पे है, फोकस पे अगर ऑब्जेक्ट है तो इंफिनिटी पे इमेज फॉर्म होगा। इसका मतलब यह है कि अगर यू मेरा फोकस पे चला जाता है, अगर यू मेरा फोकस पे चला जाता है तो इमेज कहां बन रहा है, इंफिनिटी पे। और अगर ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे रखा है तो इमेज कहां बनता है, इमेज बनता है फोकस पे। दोनों चीज ट्रू है। अगर वैसे समझना है तो वैसे समझ लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर तुमको वैसे समझना है तो वैसे समझ लो। मान लो कि मेरा ऑब्जेक्ट हम लोग इंफिनिटी के लिए चश्मा बनाएंगे, ओके, हम लोग इंफिनिटी के लिए चलो चश्मा बना रहे हैं, तो इंफिनिटी के लिए चश्मा बना रहे हैं तो मान लो कि एकदम दूर रखा है, एकदम दूर रखा है मेरा, ओके, मेरा एकदम दूर एकदम ये रखा है, तो मेरा इमेज एकदम दूर रखा है, मतलब इंफिनिटी पे। अब इमेज एकदम इंफिनिटी पे है भाई, कहां पे बनने वाला है, मेरा जो इमेज का जो डिस्टेंस है वो ऑब्जेक्ट बहुत दूर है, तो इमेज कहां पे बनेगा, फोकस पे। मेरा वी क्या हो जाएगा, मेरा वी हो जाएगा फोकस। अब ये दोनों चीज उठा के यहां पे पुट कर दो भाई, दोनों चीज यहां पे उठा के पुट कर दो, देखो क्या मिलेगा, जरा ध्यान से देखो। वन बाय we क्या हो जाएगा, जरा ध्यान से देखो, one by F minus one by U क्या हो जाएगा, यू क्या हो गया इंफिनिटी, तो one by infinity, and what is one by infinity, one by infinity is zero. तो ये कहानी यहां पे सिंपल हो गई ना, ये चीज यहां पे जीरो हो गया, तो ये चीज यहां पे जीरो हो गया, विच इज इक्वल्स टू, और ये वाला एज इट इज रहने दो, n minus one in bracket one by R one minus one by R two. This is nothing but a lens maker formula. ये हमारा लेंस मेकर फॉर्मूला, ये थोड़ा अच्छे से लिख देता हूं, ब्रैकेट एन माइनस वन, ये है lens maker formula and one of the important derivation, one of the important derivation है ये। क्लियर बात समझ में आया? तो one by F is equals to n minus one in bracket one by R one minus one by R two, where what is R one and R two? By R one is nothing but a curvature, radius of curvature of this part, R two is nothing but a radius of curvature of this part. कहानी खत्म। What is n? N is nothing but a refractive index of material. भाई कौन सा मटेरियल यूज कर रहे हो, ग्लास यूज कर रहे हो, प्लास्टिक यूज कर रहे हो, क्या यूज कर रहे हो, क्वार्ट्ज यूज कर रहे हो, जिस मटेरियल का तुम लोग लेंस बना रहे हो वो तुम उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा करके हमको पता है हम लोग लेंस किसका बनवाते हैं, चश्मा किसका बनवाते हैं, हम लोग ग्लास का बनवाते हैं, ये सुनो। तो यहाँ पे ज्यादा करके ग्लास का आता है। ओके, फोकस हम लोग कैसे नापते हैं, डॉक्टर ने देखा रहेगा कि हर एक नंबर का चश्मा रख के वो फोकस नापता है कि क्या ही फोकस है, तो उससे हमको समझ में आ जाता है कि रेडियस कितना रहेगा। देखो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमको पता है ग्लास का, फोकस डॉक्टर नाप लेता है कि भाई इतना फोकल लेंथ पे इसको दिख रहा है, इतना फोकस लेंथ पे इसको नहीं दिख रहा, तो ये दोनों चीज मिल गए, तो मेरे को समझ में आ जाता है कि कौन सा रेडियस मेरे को चूज करना है चश्मे का, चश्मे का कर्व कितना रहेगा वो हमको समझ में आ जाता है। क्लियर? तब हमको चश्मा बनाने के लिए दे देते हैं, चश्मा बनाने वाला हमको चश्मा बना के दे देता है। क्लियर बात समझ में आ गई एवरीवन? पक्का? This is nothing but one of the important topic है, याद रखना लेंस मेकर। ओके, तो यहां पे हम लोग लेंस की कहानी खत्म करते हैं। यहां पे हम लोग क्या करते हैं, लेंस की कहानी खत्म करते हैं। देखो यहां से, हाँ, हम लोग के बुक में डेरिवेशन नहीं है बट बता देता हूं, बहुत काम की चीज है। यहां से लेंस फॉर्मूला डेवलप होता है। हम लोग ने थिन लेंस फॉर्मूला पढ़ा है ना। What is thin lens formula? One by F is equals to one by V minus one by U. कहानी यहीं से डेवलप होती है। ध्यान से देखो, ध्यान से देखो इस चीज को। ओके, ये वाले चीज को, इसका आरएचएस और इसका आरएचएस देखो दोनों सेम है। देखो ध्यान से, इसका आरएचएस इसका आरएचएस दोनों सेम है, तो भाई एलएचएस भी सेम होंगे। तो यहां से मिलता है ये one by F is equals to one by V minus one by U, and this is nothing but your lens formula, जो कि हम लोग को टेंथ में या फिर हम लोग को इसके पहले बेसिक चीजें था। तो ये लेंस फॉर्मूला, इसको बोलते हैं लेंस फॉर्मूला, इसको बोलते हैं लेंस मेकर फॉर्मूला। जैसे तुम्हारे पास मिरर फॉर्मूला है, मिरर फॉर्मूला क्या होता है, one by F is equals to one by V plus one by U. वहां पे प्लस होता है, यहां पे माइनस होता है, इसको लेंस फॉर्मूला बोलते हैं। ओके, सारे लेंस ये फॉर्मूला फॉलो करेंगे, सारे के सारे जितने भी लेंस है ये सारे के सारे फॉर्मूला फॉलो करेंगे, याद रखना। And this is nothing but a lens maker formula. Clear? समझ में आया? टॉपिक समझ में आया? दोनों इंटरेस्टिंग डेरिवेशन आज हम लोग ने किया है। तो आज का वीडियो एकदम ध्यान से, एकदम बोलते हैं ना, नोट करके पॉइंट समझना। क्लियर एवरीवन? चलो, सो अगर वीडियो यहां तक देख लिया है तो हम लोग ज्यादा बड़ा नहीं करेंगे आज के वीडियो को। अगर वीडियो यहां तक देख लिया है तो भाई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। कुछ भी अगर डाउट है तो कमेंट सेक्शन है तुम्हारे पास। अगर वैसा भी कुछ डाउट है जो नहीं समझ में आ रहा है, अगर तुमको बात करना है तो मैंने तुमको इंस्टाग्राम आईडी दिया हुआ है, स्टार्टिंग के इस पे था ही ऑलरेडी, तो तुम लोग यहां जाके मुझको फॉलो कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, चलो, तो आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। That's it for today, thank you so much.